नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, आप सभी लोगों ने थंबनेल पढ़ करके समझ ही लिया होगा आज की वीडियो किस टॉपिक पर होने वाली है। हम लोग बात करेंगे खान सर की। दोस्तों, खान सर को उनके नाम और उनके मजहब को लेकर के बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी कर रहे हैं कुछ लोग। उनको ये नहीं पता है कि ये किस व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं। एक ऐसा टीचर, एक ऐसा महान टीचर जो दोस्तों हर एक कठिन से कठिन मुद्दों को, कठिन से कठिन टॉपिक्स को दोस्तों इतनी आसान और इतनी सरल लैंग्वेज में, इतनी आम लैंग्वेज में समझा देते हैं कि स्टूडेंट को, स्टूडेंट्स का पूरा का पूरा डाउट ही क्लियर हो जाता है। और इनकी वीडियोज़ ना सिर्फ स्टूडेंट देखते हैं बल्कि और भी ऐसे बहुत से लोग देखते हैं जिनको पढ़ाई से भी मतलब नहीं रहता है, लेकिन उन मुद्दों को समझना रहता है। अब आप समझिए, किसी भी मुद्दों को अगर आप अखबार में पढ़ते हो या न्यूज़ में सुनते हो तो कभी-कभी वो सारी चीज़ें बोरिंग लगती है या बहुत ज़्यादा टफ लगती है, लेकिन इनकी वीडियो अगर आप देखेंगे तो कभी आप बोरियत नहीं महसूस करेंगे और आपको वो चीज़ें, वो बातें बहुत ही अच्छे से समझ में भी आ जाएगी। यही कारण है कि करोड़ों स्टूडेंट इनके दीवाने हैं और यही बात खटक रही है कुछ बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट को, जिनके बारे में अभी हम लोग आगे बात करेंगे, और कुछ कट्टरपंथी जो हैं जिनकी तो अब क्या बताएं, उनकी मानसिकता ही यही है कि कहीं से भी छोटा सा एक क्लिप मिल जाए उनको, बस उनके लिए बस यही हो जाता है। सोशल मीडिया पर उसी क्लिप को लेकर के वो फैलाना शुरू कर देंगे। 10 सेकेंड, 20 सेकेंड, 15 सेकेंड में आप किसी व्यक्ति को जज नहीं कर सकते हो। आप उसकी वीडियो देखो, पूरा का पूरा वीडियो देखो, तब आपको समझ में आएगा कि वो 10 सेकंड जहाँ से आपने निकाला है उसका मतलब क्या था, वो किस संदर्भ में उतना 10 सेकंड आया था, ठीक है, किस वीडियो में आया था, किस संदर्भ में आया था, उसके आसपास बातें क्या चल रही थी। आप किसी भी वीडियो का 10 सेकंड 15 सेकंड निकाल करके आप उसको फैला रहे हो, उल्टा सीधा भ्रम फैला रहे हो लोगों में, स्टूडेंट के प्रति, ठीक है। और मैं तो ये मानूंगा कि इसमें थोड़ा बहुत कट्टरपंथियों का है इसमें हाथ, और बहुत बड़ा हाथ तो है किसी बड़े इंस्टीट्यूट का, ठीक है, उसी इंस्टीट्यूट का जो पूरे के पूरे इंडिया के एजुकेशन सिस्टम को बर्बाद करने पर लगा हुआ है। अभी इसके बारे में तो मैं आपको वीडियो के एंड में अच्छे से बताऊंगा, पहले इनके बारे में बात करते हैं। आप दोस्तों, आप सभी स्टूडेंट और हम सभी टीचर्स, जितने भी यूट्यूब के टीचर्स हैं, बाकी जो अदर प्लेटफॉर्म के जो भी टीचर्स हैं, उनको सबको एक होना चाहिए, जितने स्टूडेंट हैं उन सबको एक होना चाहिए और पूरा अच्छे से सपोर्ट करना चाहिए। अगर दोस्तों हम लोग टीचर्स का सपोर्ट नहीं करेंगे, हम लोग स्टूडेंट्स का सपोर्ट नहीं करेंगे, तो आप लोग देख चुके हो पिछले कई कैंपेन में और कोई साथ नहीं देता है। कोई वैकेंसी आनी होती है, कोई वैकेंसी का अगर रिजल्ट लाना होता है या एग्ज़ाम करवाना होता है, तो हम लोग कैंपेन करते हैं और सब लोग एक साथ आ जाते हैं। तो हम सबको फिर से आना है, एक साथ सपोर्ट करना है, ठीक है, खान सर का सपोर्ट करना है। जो लोग भ्रम फैला रहे हैं, जो लोग, जो कुछ ही लोग हैं, कुछ कट्टरपंथी हैं और कुछ एक दो ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जिनका, जिनकी दुकान लग रहा है कि उनको बंद हो जाएगी, उनकी, उनको प्रॉब्लम हो रही है, वो ऐसा चीज़ें कर रहे हैं। तो हम सबको एक रहना है, सपोर्ट दिखाना है खान सर को, ठीक है, और जो लोग पीछे पड़े हुए हैं उनको अच्छे से जवाब देना है। बाकी चीज़ें तो दोस्तों खान सर के ऑफिशियल चैनल पर आप लोग जाएंगे तो अभी रिसेंट जो वीडियो इन्होंने अपलोड की हुई है उसमें सारा डाउट क्लियर कर दिया है। I hope आपने वो वीडियो देखी भी होगी कि क्या-क्या है, क्या-क्या विवाद है, किस वजह से लोग कंट्रोवर्सी कर रहे हैं, कुछ लोग अमित सिंह नाम को लेकर के कर रहे हैं, विवाद कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं फैज़ल खान, ये इनका नाम असली नाम नहीं है। तो इन सब से क्या मतलब है? चाहे ये अमित सिंह हो, फैज़ल खान या कोई भी हो, इनसे क्या मतलब है? आपको सिर्फ इनके जो पढ़ाए गए तरीके हैं, जो पढ़ाई वाली पढ़ाई जाने वाली चीज़ें हैं, उनसे मतलब रखना चाहिए, ठीक है। कोई भी स्टूडेंट हो, मैं स्टूडेंट के लिहाज से बता रहा हूँ, कोई भी स्टूडेंट है तो वो टीचर्स के पास आता है ये देखने के लिए नहीं कि वो किस जाति का है, किस मजहब का है, कहाँ से आता है, क्या करता है। हाँ ठीक है, फ़ैन फॉलोइंग होती है, वो सब अलग बात है, लेकिन अब किसी के पर्सनल मैटर में इतना नहीं घुसना चाहिए कि अगर आपको किसी के बारे में कुछ पता चलता है तो आप उसको डिफेम करने पर लग जाओ। अगर आप फेम ना करो तो डिफेम ना करो, ठीक है, न्यूट्रल हो ऐसी कंडीशन में, ठीक है। किसी को बदनाम करना ये बहुत ही गलत बात होती है। आप स्टूडेंट हो अगर, तो आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई से मतलब रखना चाहिए। अगर आप सिर्फ पढ़ाई से मतलब रखोगे तभी सक्सेस हो पाओगे। अगर आप इनमें फंसे रहोगे कि ये किस जात के हैं, किस धर्म के हैं, इनसे हमें पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए, तो ये सब में नहीं पढ़ना चाहिए। आपको देखना है कि कौन पढ़ा कैसे रहा है। आप इनकी वीडियोज़ जा करके एक बार देखेंगे। आप दोस्तों, मैं खुद बता रहा हूँ, मैं आपको गिने चुने कुछ तीन या चार टीचर हैं जिनकी एक भी सिंगल वीडियो मिस नहीं करता हूँ। उनमें से एक ये भी हैं, खान सर भी हैं। मैं आपको सबका नाम बता दे रहा हूँ। खान सर हैं एक, एक प्रशांत धवन सर हैं, ठीक है। इन लोगों की वीडियो कोई भी आती है, विकास दिव्यकीर्ति सर हैं, इनकी कोई वीडियो मिस ही नहीं करता हूँ मैं। तो ऐसे बहुत से लोग हैं, हज़ारों लोग हैं, लाखों लोग हैं जो ऐसे टीचर्स के लिए, भले ही वो टॉपिक उनके रिलेटेड हो या ना हो, क्या वो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो या ना कर रहे हो। अब मुझे ही देख लीजिए, किसी एग्ज़ाम का फॉर्म नहीं भरना रहता है, कोई तैयारी नहीं करनी रहती है, फिर भी कभी कभी मैं विकास दिव्यकीर्ति सर की पूरी वीडियो देखता हूँ, ऐसी ऐसी वीडियोज़ देखता हूँ जो एग्ज़ाम से रिलेटेड होती हैं। लेकिन हमको क्या एग्ज़ाम देना है, नहीं देना है, फिर भी ऐसा होता है कि उससे नॉलेज मिलेगा। जब नॉलेज मिलेगा, लोग नॉलेज के लिए आते हैं, तो उनको क्या मतलब है कि किसी से जा कर के उसकी जाति के बारे में पता करें कि वो कहाँ पर दिवाली मना रहा है, कहाँ पर होली मना रहा है, कहाँ पर ईद मना रहा है। इससे क्या मतलब है आपको? आपको सिर्फ पढ़ाई से मतलब है, आपको सिर्फ पढ़ाई से ही मतलब रखना चाहिए अगर आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो। अगर आपको सिर्फ कंट्रोवर्सी करना है तो आप इन सब चीज़ों को करिए, ठीक है, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। देखिए, कोई भी सक्सेस का शॉर्टकट तरीका नहीं होता है। अच्छा, कुछ ऐसे भी यूट्यूबर्स हैं जो नए नए यूट्यूबर्स हैं, यूट्यूबर्स क्या कहें उनको, वो लोग ऐसे मौके की तलाशी करते रहते हैं, कुछ भी थंबनेल बना करके उल्टा सीधा कोई भी थंबनेल बना करके आ जाते हैं, वीडियो डाल देते हैं, उनको लगता है कि वो पॉपुलर हो जाएंगे। आप लोग ऐसा करके क्या पालोगे? एक बार आप लोग व्यूज़ पा जाओगे, ठीक है, चैनल मोनेटाइज हो गया, एक वीडियो चली, दो वीडियो चली, इसके बाद इसके बाद क्या जो ऑडियंस है वो परमानेंट रहेगी आपकी? आपने ये कभी सोचा कि आप जो ऑडियंस बटोर रहे हो, इकट्ठा कर रहे हो, क्या वो परमानेंट रहेगी? जहाँ कंट्रोवर्सी ख़त्म तहाँ सब वापस जाने लगेंगे। तो आप उतने में क्या कर लोगे? अगर आपको यूट्यूब पर सक्सेस होना है तो आप, आप एक, एक स्टेबल, एक एक्टिव ऑडियंस बनाइए।
ऐसी ऑडियंस बनाइए, भले ही आपके सब्सक्राइबर कम हो, लेकिन वो वो ऑडियंस आपको चाहें, वो ऑडियंस आपके लिए ही हो, ठीक है। आप कंट्रोवर्सी करके, फालतू की चीज़ें कर करके जो लोग को भी इकट्ठा करेंगे वो ऐसे लोग ही आएंगे जो आपको ही आपकी किसी वीडियो पर आपको गाली देते हुए नजर आएंगे, क्योंकि वो लोग भी वैसे ही थे जैसे आप थे, जिन्होंने आपने क्योंकि ऐसी टॉपिक पर वीडियो बनाया कि वैसे ही ऑडियंस आपके पास आए। आप आप अच्छे टॉपिक पर वीडियो बनाओगे, अच्छी ऑडियंस आएगी, जिनको नॉलेज चाहिए होगी वो ऑडियंस आएगी और वो रुकेगी, और वही असली ऑडियंस होती है और वही आगे चल करके आपके फ़ैन फॉलोअर्स बनते हैं, ठीक है। तो अगर आप ऐसी सोच के साथ आगे बढ़ोगे तो आप लॉन्ग टर्म के लिए काम कर रहे हो, शॉर्ट टर्म के लिए काम करने से कोई फ़ायदा नहीं। तो जो लोग फालतू के थंबनेल बना करके अपनी वीडियोज़ को चमकने के लिए और ये सब करते हैं, ये प्लीज़ आप लोग बंद कर दो। ये आप लोग शॉर्टकट तरीका ढूंढ रहे हो, सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। सक्सेस अगर आपको पाना है तो कठिन मेहनत करनी होगी और लॉन्ग टर्म के लिए कुछ सोचना होगा, कुछ स्टेबल सोचना होगा। अब हम लोग बात करते हैं एक ऐसे इंस्टीट्यूट की जो भारत के एजुकेशन सिस्टम को बर्बाद करने पर लगा हुआ है। खान सर ने दोस्तों उस दिन वीडियो में नाम तो नहीं लिया था, इन्होंने न्यूज़ एजेंसी में भी बात की, न्यूज़ चैनल्स पर भी, वहाँ भी नाम नहीं लिया, लेकिन मैं आपको यहाँ पर क्लियर बता रहा हूँ, इनको 107 करोड़ का ऑफर दिया गया था अनअकैडमी के द्वारा। बिल्कुल सही सुना आपने, ये सभी स्टूडेंट को पता भी होगा कि कौन ऑफर देता है। आप लोग अगर हमसे भी जुड़े होंगे, अगर दो सालों से दो साल से ऊपर से अगर जुड़े होंगे तो आपको पता होगा दो साल पहले मैं भी अनअकैडमी पर काम किया करता था और वहाँ पर इसी वजह से मैं बाहर आया, वहाँ से हटा, क्योंकि वहाँ पर वहाँ पर एजुकेशन नहीं चलता था, वहाँ पर पढ़ाई नहीं होती थी, वहाँ पर बेचा जाता था, कोर्स बेचा जाता था और बेचने के लिए टीचर्स को फोर्स किया जाता था कि आप लोग कुछ भी बनाओ और बेचो इसको, इसको बेचो, ऑडियंस को ले आओ, यूट्यूब से ले आओ, कहीं से भी ले आओ, कैसे भी करके ले आओ। अब उनको उनसे ये नहीं मतलब कि कोई भी स्टूडेंट होता है उसके माँ बाप कहाँ से पैसा लाते हैं, कितना कितनी मजबूरियाँ होती हैं। जो स्टूडेंट होता है वो अपनी पॉकेट मनी कितना बचा बचा करके कोई कोर्स खरीदता है, कोई चीज़ खरीदता है, तो उसको इतने महंगे महंगे कोर्स ये सब देना। अब उस कंपनी से, अनअकैडमी से ये नहीं रहा जा रहा है कि यहाँ पर खान सर जो हैं ये सौ रुपये दो सौ रुपये में दे रहे हैं कोर्सेज वगैरह अपने, और इनके लाखों बच्चे दीवाने हैं और इनके चैनल पर आते हैं। कोई भी वीडियो अपलोड होती है तो मिलियंस में भी हो जाते हैं घंटों में। तो वो जो कंपनी है, क्योंकि वो करोड़ों इन्वेस्ट की हुई है, ठीक है, करोड़ों क्या और भी ज़्यादा इन्वेस्ट की हुई है, पता नहीं कहाँ से फंडिंग आई हुई है, ठीक है। तो वो कंपनी जो है, अब उस कंपनी में बड़े बड़े टीचर्स आए हैं, बहुत से टीचर्स को खरीद लिया है, तो वो सोच रही है कि पूरे के पूरे इंडिया के जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं उनको खरीद खरीद करके अपने प्लेटफॉर्म पर ले आओ। उसके बाद जो ऑडियंस होगी, जो जो स्टूडेंट्स होंगे, वो मजबूरी में उनके पास तो आएंगे ही। उनको इससे नहीं मतलब है कि एग्ज़ाम्स हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, बच्चे कोर्स खरीद रहे हैं तो किस किस पर्पज़ से खरीद रहे हैं। अगर एक कोर्स परचेज करते हैं तो उसी नाम से उसी का, अभी आप एनटीपीसी को देख लो, एनटीपीसी एग्ज़ाम हुआ, जा कर के आप अनअकैडमी पर चेक करोगे तो एनटीपीसी के करीब करीब हज़ारों से ज़्यादा कोर्सेज होंगे और वहाँ पर आपको एक एक टीचर्स के कम से कम एक ही एग्ज़ाम के लिए छः से सात या दस दस से ऊपर के कोर्स होंगे, दस कोर्स एक एग्ज़ाम के लिए। अब आप सोचो पहले आप एग्ज़ाम एक तो वैसे ही इतना लेट हो रहा है, उस पर आप पार्ट वन कोर्स लॉन्च कर रहे हो, फिर टू लॉन्च कर रहे हो, ये बैच वो बैच, पता नहीं कौन कौन सा बैच लॉन्च कर रहे हो। क्या आप जब पहला एग्ज़ाम पहला बैच लॉन्च करते हो तो क्या ये सोच करके लॉन्च करते हो कि वो पहला बैच जो खरीदेगा उसका एग्ज़ाम नहीं क्वालिफाई होगा? फिर एग्ज़ाम टलती है, डेट आगे बढ़ती है, तो फिर आप एक कोर्स लॉन्च कर देते हो, उसमें ऐसा क्या दे देते हो जो पहले वाले में नहीं रहता है? क्यों आपको दूसरा कोर्स लॉन्च करने की ज़रूरत पड़ी? या फिर आपने जब दूसरा लॉन्च कर दिया तो तीसरा कोर्स आपने क्यों लॉन्च किया? क्यों बाकी को कि जो ऑडियंस है उसको उसको क्या समझ करके आप तीसरा कोर्स लॉन्च कर रहे हो कि वो तीसरा कोर्स फिर से आके परचेज करेगी अगर वो पहला दूसरा परचेज किए तो। तो ये सब बेवकूफ़ बनाने का तरीका है। और टीचर्स की वहाँ पर भी जो है उनको उनकी भी गलती मैं नहीं देना चाहूँगा, क्योंकि उनको फोर्स किया जाता है, ऊपर से उनको फोर्स किया जाता है कि आप ऐसा करो, अगर आप नहीं करोगे तो आपको निकाल दिया जाएगा, आप आपको कुछ मिलेगा नहीं, आपको यहाँ पर आप काम करते हो तो आपको ये करना ही पड़ेगा। आप यूट्यूब पर ही सर्च कर लेना, हज़ारों ऐसी वीडियोज़ पड़ी हुई हैं जो यूट्यूबर्स वहाँ से छोड़ करके आए हुए हैं प्लेटफॉर्म, और वो सब में आपको एक ही कॉमन चीज़ मिलेगी कि उनकी पॉलिसीज़ हमेशा चेंज होती रहती हैं, उनको उनका कोई ऐसा तरीका नहीं है पैसा देने का या कुछ करने का। वहाँ पर बहुत फोर्स किया जाता है कि दिन रात जग करके आप कोर्स बनाओ, टारगेट कंप्लीट करो। यहाँ पर आप हमारा भी कोर्स देख लीजिए या फिर खान सर का ही कोर्स देख लीजिए, या बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जो इंडिविजुअल हैं, यूट्यूबर्स हैं, उनके कोर्सेज देख लीजिए, उनका प्राइस देख लीजिए, आप सौ, डेढ़ सौ, दो सौ या पाँच सौ, चार सौ के करीब में पाएंगे। अनअकैडमी पर आप जाएंगे तो पाँच हज़ार, छः हज़ार के नीचे कोई कोर्स ही नहीं है, ठीक है। तो एंड में दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा कि हम सभी स्टूडेंट्स को, सभी टीचर्स को, जितने भी यूट्यूब के टीचर्स हैं उनको एक रहना है और सपोर्ट दिखाना है अपना खान सर के प्रति, ठीक है। और इनको ये जो अभी अनाउंस भी किए पिछली वीडियो में कि हो सकता है कि पता नहीं कब कौन सी वीडियो आखिरी हो जाए, तो हम सबको रिक्वेस्ट करनी है कि ऐसा ना करें। बहुत से स्टूडेंट्स हैं, बहुत से ऐसे गरीब बच्चे हैं जो पढ़ने आते हैं, यूट्यूब से बहुत सारी जानकारियाँ मिलती हैं, मैंने भी बहुत कुछ सीखा है आपसे। तो प्लीज़ मेरी तरफ से और मेरी ऑडियंस की तरफ से, मेरे स्टूडेंट्स की तरफ से आपसे यही गुजारिश है कि आप ऐसा ना करें, यूट्यूब को ना छोड़ें और अपना काम करते रहें। ये जो चंद हैं मुट्ठी भर के लोग, ये कुछ नहीं कर पाएंगे। और जो रही बात ये बड़े इंस्टीट्यूट्स की, तो इसको तो हम लोग अगर लगातार ऐसे लगे रहे यूट्यूब पर तो ये अपने आप जल भुन कर ही ख़त्म हो जाएंगे। नई वीडियो में मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।